हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? और मैं ये आशा करता हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छे रहेंगे। मैं बताऊँ, मैं भी बहुत अच्छा हूँ। मेरे मित्रों, आज मैं कुछ म्यूचुअल फंड्स की बात करने की कोशिश करूंगा यहाँ पर, जो डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज के हैं, पर कहीं ना कहीं एक म्यूचुअल फंड इंडस्ट्रीज़ के अंदर एक अपना बेहतरीन स्थान ये म्यूचुअल फंड्स रखते हैं। इसी श्रेणी में जो मैंने आपके सामने आज पहला म्यूचुअल फंड रखा हुआ है, इसका एनएवी देखो एक सौ नौ रुपये का इसका एनएवी चल रहा है। मैक्सिमम रिटर्न की बात करेंगे तो 21.82 परसेंट के सीएजीआर के हिसाब से इस म्यूचुअल फंड ने अपने इन्वेस्टर्स को रिटर्न उसकी झोली में डाल के दिया है और ये कारनामा इसने पिछले 10 सालों में किया है। वैल्यू रिसर्च की बात करेंगे, 5 आउट ऑफ 5 इसको रेट किया हुआ है और अंकित जैन साहब एंड नीलेश सुराना साहब आपके फंड मैनेजर रहेंगे। यही दोनों बंदे आपके फंड को मैनेज करेंगे जबकि आप सो रहे होंगे रात को। रिस्क आपका वेरी हाई रहता है क्योंकि mutual fund is subject to market risk and read all schemes related documents very carefully. पहला जो म्यूचुअल फंड मैंने आपके सामने रखा हुआ है उसका नाम है Mirae Asset emerging blue chip fund direct plan growth. फिर से एक बार बोलो, क्या बोला मैंने? Mirae Asset emerging blue chip fund direct plan growth. इसके मैं एसेट साइज की बात करूंगा, चौबीस हजार पाँच सौ इकतालीस करोड़ का इसका एसेट साइज है, पॉइंट सिक्स थ्री परसेंट का एक्सपेंस रेशियो है, पॉइंट टू सेवन परसेंट का ये कैश होल्ड करके चल रहे हैं। निफ्टी लार्ज और मिड कैप, लार्ज और मिड कैप का एक कॉम्बो, ना ही मैंने लार्ज, लार्ज कैप लिया है पर्टिकुलरली और ना ही मैंने मिड कैप उठाया है, बिल्कुल प्योरली मैंने उठाया है लार्ज और मिड कैप का एक कॉम्बो। जब आप लार्ज और मिड कैप के कॉम्बो उठा लेते हो तो वहां पर आपका रिटर्न बढ़ जाता है, पर रिस्क कहीं ना कहीं आपका कॉम्प्रोमाइज नहीं होता है। निफ्टी लार्ज और मिड कैप 250 टोटल रिटर्न इंडेक्स को इन्होंने बेंचमार्क के तौर पर रखा है। एक साल के अंदर निकलने की चेष्टा करोगे तो आपसे एक परसेंट का एग्जिट लोड ले लिया जाएगा। इसी के साथ साथ कुछ शेयर्स की बात करेंगे, H D F C bank, I C I C I bank, Reliance Industries, Axis bank, State Bank of India जैसी कुछ दिग्गज कंपनियों में आपका पैसा पड़ा रहेगा। इसी के साथ साथ अगर मैं Mirae Asset asset management company की बात करूं तो एक लाख उन्नीस हजार आठ सौ छह करोड़ का इसका असेट अंडर मैनेजमेंट है। टोटल छिहत्तर स्कीम को ये मैनेज करके चल रहे हैं। मेरे मित्रों, जो दूसरे नंबर पे मैंने म्यूचुअल फंड रखा हुआ है इसका एनएवी एक सौ बत्तीस रुपए का है। मैक्सिमम रिटर्न की बात करेंगे 25 परसेंट के सीएजीआर के हिसाब से पिछले 10 सालों में इसने ये कारनामा करके दिखाया है। वैल्यू रिसर्च ने इसको 4 आउट ऑफ 5 रेट किया है। आर श्रीनिवासन साहब आपके फंड मैनेजर रहेंगे। दैट मीन्स कि यही वो बंदा है जो आपसे पैसे लेकर के आपके पैसे को किन शेयर्स में लगाना है, किन सेक्टर्स में में रिस्क लेना है, तो ये सारी चीज़ें यही फंड मैनेजर आपके लिए करके रखेगा। और जिस फंड की मैं बात कर रहा हूँ उसका नाम है S B I small cap fund direct plan growth. सोलह हजार पाँच सौ बयानवे करोड़ का आपका असेट साइज है, पॉइंट सेवन थ्री परसेंट का आपसे एक्सपेंस रेशियो लिया जाएगा। फाइव पॉइंट थ्री फाइव परसेंट का कैश होल्ड करके चल रहा है। S and P B S E दो सौ पचास small cap total return index को इन्होंने बेंचमार्क के तौर पे सेलेक्ट कर रहा है। एक साल के अंदर निकलने की चेष्टा करोगे तो एक परसेंट का आपसे एग्जिट लोड ले लिया जाएगा। कुछ आपका निफ्टी फिफ्टी में पैसा जाएगा। आप कुछ लोग कहेंगे भाई प्योरली डेडिकेटेड है स्मॉल कैप को। मेरे मित्रों, एक फंड मैनेजर का क्वालिटी होता है कि किसी तरीके से आपके फंड को मैनेज करा जाए, क्योंकि एक पर्टिकुलर अगर सेक्टर कभी स्मॉल कैप में हो सकता है अगर चाल ना बढ़ी या रिटर्न नहीं दे रहा है स्मॉल कैप तो होगा क्या, आपका पूरा फंड ही कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ ना हो जाए, इसकी वजह से वो थोड़ा सा स्टॉक स्पेसिफिक भी करता है, थोड़ा थोड़ा सा रिस्क को कम करने के लिए लार्ज कैप कैटेगरी के भी एक दो फंड्स डाल देता है फंड मैनेजर। और ये क्वालिटी होती है, दर्शाती है कि फंड को किस तरीके से मैनेज किया जाए। निफ्टी फिफ्टी में 7.64 परसेंट पैसा रहेगा। इसके साथ साथ कुछ कैटेगरीज हैं यहाँ पर, जैसे Blue Star, Triveni Turbine, Carborundum Universal जैसी कुछ दिग्गज कंपनीज में आपका पैसा पड़ा रहेगा। चलिए तीसरे Mutual fund पर चलते हैं। भाई साहब देखो, पहले मैंने जो रखा लार्ज और मिड कैप का एक कॉम्बो रखा, उसके बाद मैंने एक स्मॉल कैप डाल दिया। अब देखिए जिस Mutual fund की मैं बात कर रहा हूं उसका एनएवी केवल सत्तावन रुपए का चल रहा है और मैक्सिमम रिटर्न की बात करेंगे तो 19 परसेंट के आसपास का सीएजीआर है और पिछले 10 सालों में इसने ये कारनामा करके दिखाया है। Five out of five value research ने इसको रेटिंग किया है। राज मेहता, राजीव ठक्कर साहब एंड रुकुम तारा चंदानी साहब आपके फंड मैनेजर रहेंगे। साथ ही साथ देखिए रिटर्न देखो क्या जबरदस्त इन्होंने डिलीवर करके दिया है। रिस्क आपका वेरी हाई रहता है Mutual fund के अंदर, ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। और जिस फंड की मैं बात कर रहा हूं आपके सामने उसका नाम है Parag Parikh flexi cap fund direct plan growth. इसके अगर मैं असेट साइज की बात करूं तैंतीस हजार छह सौ पंद्रह करोड़ का इसका असेट साइज देखते ही बनता है। पॉइंट सेवन टू परसेंट का एक्सपेंस रेशियो ये आपसे आपसे चार्ज करेगा। फ्लेक्सी कैप कैटेगरी में पराग पारिख का नाम बहुत तगड़ा नाम है और मित्र मेरे मेरे मित्रों रिटर्न भी दिखाता है कि बढ़िया रिटर्न इन्होंने डिलीवर करके दिया इन्वेस्टर्स को। 3.54 परसेंट का ये आपसे कैश होल्ड करके चल रहे हैं। जो बेंचमार्क है इन्होंने निफ्टी 500 टोटल रिटर्न इंडेक्स को रखा है। और देखिए एग्जिट लोड से रिलेटेड एक कहानी है, पर आपको इस कहानी पर नहीं जाके अगर आप केवल इतना मान के चलें कि एक साल के अंदर अगर आप निकलने की चेष्टा करोगे तो एक परसेंट का एग्जिट लोड ले लिया जाएगा। मेरा यही मानना है कि किसी भी Mutual fund में अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हैं एटलीस्ट कम से कम आपका मिनिमम नजरिया पंद्रह से बीस साल का होना चाहिए। एटलीस्ट जो भी पैसा लेके आए पंद्रह से बीस साल तक वही पैसा लेके आए जो आपको जरूरत ना हो, क्योंकि जब आप इस तरीके से पैसा लेकर के आओगे तो कहीं ना कहीं जो शॉर्ट टर्म में जो Stock market के अंदर जो नॉइजेज होती हैं कहीं ना कहीं आप उसको बीट कर पाओगे और लॉन्ग टर्म में आपको पैसा भी बनते हुए देखने को मिलेगा। Housing development finance corporation, ITC limited, Bajaj holdings, ICICI bank जैसी कुछ दिग्गज कंपनियां आपके पोर्टफोलियो का पार्ट बनेंगी। मेरे मित्रों चलिए नेक्स्ट शेयर पर चलते हैं। फ्रेंड्स अब मैं जिस Mutual fund की बात करने जा रहा हूं उसका एनएवी केवल पचास रुपए का है। रिटर्न की बात करेंगे मैक्सिमम तो देखिए साढ़े अट्ठारह परसेंट के सीएजीआर के हिसाब से इस Mutual fund ने अपने इन्वेस्टर्स को रिटर्न डिलीवर करके दिया है। और ये पिछले दस सालों में इसने ये कारनामा करके दिखाया है, क्योंकि हमारे पास जो डेटा है पिछले दस सालों का है। वैल्यू रिसर्च की बात करेंगे फाइव आउट ऑफ फाइव रेट किया है। पुनीत पाल, विनय पहाड़िया एंड विवेक शर्मा साहब आपके फंड मैनेजर रहेंगे। तो देखो एक Mutual fund और तीन तीन फंड मैनेजर आपको मिल रहे हैं, तो डेफिनेटली और क्या चाहिए किसी इन्वेस्टर्स को, रिस्क आपका वेरी हाई रहता है। और PGIM India mid cap opportunity fund direct plan growth की मैं बात कर रहा था, एक बार फिर से बोलो PGIM India mid cap opportunities direct plan growth की मैं आपके सामने बात कर रहा था। इसके एसेट साइज की बात करेंगे आठ हजार बहत्तर करोड़ का एसेट साइज है, पॉइंट फोर थ्री परसेंट का एक्सपेंस रेशियो है। देखो एक्सपेंस रेशियो वो होता है जो फंड मैनेजर फंड को मैनेज करने का चार्जेस लेता है। सोच के देखो केवल पॉइंट फोर थ्री परसेंट का एक्सपेंस रेशियो केवल पॉइंट फोर थ्री परसेंट का एक्सपेंस रेशियो दे करके अगर कोई आपको इतना पढ़ा लिखा तीन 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 बंदे पढ़े लिखे मिल जाते हैं तो इससे अच्छा क्या चाहिए भाई। कैश होल्ड की बात करेंगे तो minus point four five percent का कैश होल्ड करके नहीं चल रहे हैं। निफ्टी मिड कैप एक सौ पचास टोटल रिटर्न इंडेक्स को इन्होंने टारगेट बेंचमार्क के रूप में लिया है। नब्बे दिन के अंदर निकलने की चेष्टा करोगे तो आधा परसेंट का यानी कि पॉइंट फाइव जीरो परसेंट का आपसे एक्सपेंस रेशियो चार्ज किया जाएगा। वहीं कुछ कंपनीज की बात करेंगे, किन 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 कंपनीज में आपका पैसा रहेगा। कुछ दिग्गज कंपनीज की बात कर लेते हैं, Jubilant Foodworks, Navin Fluorine, the Phoenix Mill, Indraprastha Gas जैसी कुछ दिग्गज कंपनियों में आपका पैसा जाएगा। पीजीआई इंडिया मिड कैप अगर मैं असेट मैनेजमेंट कंपनी के बारे में बात करूं तो इक्कीस हज़ार नौ सौ छप्पन करोड़ का असेट साइज है, असेट अंडर मैनेजमेंट है इसका, छियासी स्कीम को टोटल मैनेज करके चल रहे हैं। मेरे मित्रों चैनल आप सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि काफी मोटिवेशन मिलता है जब आप चैनल को सब्सक्राइब करते हो। चैनल सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो शेयर कर देना। कल फिर आपके सामने मिलेंगे सेम टाइम सेम चैनल बस कुछ नए म्यूचुअल फंड्स के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। बहुत बहुत धन्यवाद।